हेलो दोस्तों, पिछले दो वीडियोस में हमने आपके साथ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के दो टॉपिक डिस्कस किए थे। इस वीडियो में हम आपके साथ बायोटेक्नोलॉजी, जो कि बीएससी और बीएससी बीएड सेकेंड ईयर में पेपर चलता है, उसका एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जो है tissue culture in plants. Biotechnology में ये आप स्टार्टिंग से ही पढ़ना शुरू करते हैं कि किस प्रकार से हम प्लांट के किसी भी भाग से एक पूरा प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम Tissue Culture को डिटेल में आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Tissue Culture कहते किसे हैं। Definition of tissue culture. Plant के किसी भी पार्ट जैसे रूट, स्टेम, लीव्स या फ्लावर को पोषक माध्यम पर एसेप्टिक कंडीशंस में इन विट्रो कल्चर की जो विधि होती है, मेथड होता है, उसी को Tissue Culture कहते हैं। अर्थात यदि हम प्लांट के किसी भी पार्ट को लेकर एसेप्टिक कंडीशंस में इन विट्रो यानी जो लैब लेबोरेटरी कंडीशंस होती हैं, वहाँ पर कांच के बड़े-बड़े पात्र होते हैं, उनमें इस प्रकार का माध्यम उपलब्ध करवाया जाता है जिस पर वो ग्रोथ कर सकता है। इस प्रकार से यदि प्लांट के किसी पार्ट को लेकर हम एक नया प्लांट तैयार करें तो उस मेथड को यहाँ पर प्लांट Tissue Culture कहा गया है। इस टेक्निक के द्वारा लिविंग सेल्स को ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बाहर अधिक समय के लिए मेंटेन किया जा सकता है। हालाँकि जब तक बायोटेक्नोलॉजी डेवलप नहीं हुई थी तब तक ये पॉसिबल नहीं था कि हम लिविंग सेल्स को ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बाहर भी मेंटेन कर सकें, लेकिन जब से बायोटेक्नोलॉजी का विकास हुआ है तब से ये बहुत आसानी से किया जा रहा है। प्लांट Tissue Culture द्वारा प्लांट के बहुत ही छोटे से पार्ट जैसे shoot tip, root tip, seed, embryo, pollens, ovule और यहाँ तक कि एक सिंगल सेल से भी कृत्रिम माध्यम में नए प्लांट डेवलप किए जा सकते हैं। तो, अ, Tissue Culture के लिए आप प्लांट का कोई भी पार्ट से बहुत थोड़े से टिश्यू ले सकते हैं और उनसे एसेप्टिक कंडीशंस में कल्चर मीडिया पर नया प्लांट तैयार कर सकते हैं और ऐसा आज बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। तो यहाँ पर ये आपने देखा कि वास्तव में Tissue Culture है क्या, और इसका सिंपल अगर आप बात करें तो कोई भी प्लांट पार्ट जिसको लेकर आप एक नया पूरा प्लांट तैयार करने जा रहे हैं, लेकिन वो कृत्रिम परिस्थितियों में यानी लेबोरेटरी कंडीशंस में, जहां पर उसको आर्टिफिशियली आप सब कुछ उपलब्ध करवाते हैं और खूब सारे प्लांट उससे तैयार कर सकते हैं। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण तकनीक है जिसके द्वारा छोटे से भाग को लेकर अनेक प्लांटलेट तैयार किए जा सकते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं।
अगला आप देख रहे हैं कि ऐसा करने के लिए जो हम इनविट्रो कल्चर करते हैं उसके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, अर्थात basic requirements of plant tissue culture. यहाँ पर तीन बेसिक रिक्वायरमेंट्स आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। फर्स्ट है लेबोरेटरी ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा है कल्चर मीडिया और तीसरा है एसेप्टिक कंडीशंस। ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं जो हमें Tissue Culture स्टार्ट करने से पहले देखनी होती हैं, अर्थात ये हमारे पास होनी ही चाहिए, तभी हम Tissue Culture को सक्सेसफुली कर सकते हैं अथवा वो हम नहीं कर पाएँगे। इनके बारे में बहुत संक्षेप में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर रहे हैं यहाँ पर लेबोरेटरी ऑर्गेनाइजेशन की। In a standard tissue culture lab there must be few basic facilities. अब कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ उस लैब में होनी चाहिए जहां पर आप प्लांट Tissue Culture करने जा रहे हैं, तो उनमें कुछ बताई हुई हैं, जैसे अ मीडिया रूम, एक मीडिया रूम जहां पर हम कल्चर मीडिया को प्रिपेयर करते हैं, स्टरलाइज करते हैं और स्टोरेज करते हैं। तो लैब में एक ऐसी फैसिलिटी अलग से होनी चाहिए जिसको हमने मीडिया रूम नाम दिया है। यहाँ पर जो कल्चर मीडिया होता है उसको प्रिपेयर भी किया जाता है, स्टरलाइज भी किया जाता है और साथ में उसको स्टोरेज भी किया जाता है। दूसरा है facilities for washing of lab wares, explant etcetera. ऐसी फैसिलिटीज़ जहाँ पर हम, अ, जो, अ, प्रयोगशाला के उपकरण हैं और एक्सप्लांट है उनको वॉश कर सकें, ये भी होना चाहिए। Space for storage of lab wares, क्योंकि इसमें कई सारे उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है तो उनको स्टोर करने के लिए प्रॉपर स्पेस भी होना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कल्चर रूम, जिसको इंक्यूबेटर्स भी कहा जाता है, इसका भी अरेंजमेंट, अ, लैब में होना चाहिए। ये वो जगह है जहां पर हम टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और लाइट्स की प्रॉपर कंडीशंस मेंटेन करते हैं, अ, Tissue Culture के लिए। जितना उसको ज़रूरत होती है उतना ही प्रोवाइड करवाया जाता है। ताप, आर्द्रता और प्रकाश, इनको उतना ही उपलब्ध करवाया जाता है जितना उस पर्टिकुलर प्लांट पार्ट को डेवलप होने के लिए आवश्यक होता है। और लास्टली फिफ्थ पॉइंट आप देख रहे हैं observation and data collection area, जहां पर हम उस एक्सपेरिमेंट को ऑब्जर्व करेंगे और उससे संबंधित डेटा नोट करेंगे। इसके लिए भी एक एरिया उस पर्टिकुलर लैब में होना चाहिए। तो प्लांट Tissue Culture के लिए ये जो लैब ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें क्या-क्या होना चाहिए वो आपने यहाँ पर पांच पॉइंट में देखा है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट आपने देखा था कल्चर मीडिया। द फॉर्मुलेशन और the medium on which the explant is cultured is called culture medium. जिस पोषक माध्यम पर हम उस पर्टिकुलर प्लांट के पार्ट को कल्चर करेंगे, उसको ही कल्चर मीडिया कहा जाता है। It is composed of various nutrients required for proper culturing. Different types of plants and organs need different compositions of culture media. इसमें डिफरेंट टाइप्स के न्यूट्रिएंट्स या कंपोनेंट्स पाए जाते हैं और इसमें बेसिकली ये देखना पड़ता है कि हमने कौन सा प्लांट पार्ट लिया है कल्चर के लिए। हमने रूट लिया है, सूट लिया है, फ्लावर, फ्लावर लिया है, एंथर लिया है, एम्ब्रियो लिया है या कि कौन सा पार्ट लिया है, उनके अनुसार हमें इस कल्चर मीडिया में कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं और उनके आधार पर ही ये कल्चर मीडिया तैयार करना पड़ता है। A number of media have been devised for specific tissues and organs. कई प्रकार के कल्चर मीडिया हैं जो बनाए गए हैं पर्टिकुलर Tissue Culture के लिए। यहाँ पर कुछ कल्चर मीडिया के एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, जैसे M S medium, L S medium, B five medium, White's medium etcetera. तो ये अलग-अलग मीडियम्स तैयार किए गए हैं जिनमें अलग-अलग कंपोनेंट होते हैं according to nature of explant. यहाँ जो कल्चर मीडिया जब तैयार किया जाता है तो उस कल्चर मीडिया में बेसिकली जो मेन मेन कौन-कौन से, अ, कॉन्स्टिट्यूएंट्स मिलाए जाते हैं वो उनके कुछ नाम आपके सामने दिए हुए हैं। यहाँ पर सिर्फ हेडिंग है, इनके अंतर्गत कई सारे पदार्थ सम्मिलित किए जाते हैं, जिसमें एक है organic supplements, inorganic nutrients, carbon and energy source, growth hormones and gelling agents. ये सब उस कल्चर मीडिया में होते हैं और ये सब उस पर्टिकुलर प्लांट पार्ट की ग्रोथ के लिए आवश्यक होते हैं जिस प्लांट पार्ट को कल्चर करके हम एक नया प्लांट प्राप्त करना चाह रहे हैं। और तीसरा और इंपॉर्टेंट इसकी जो नीड्स देखी थी हमने वो थी aseptic conditions. Maintenance of aseptic conditions is the most critical and difficult aspect of in vitro culturing experiment. ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है क्योंकि, आ, जब आप, आ, लैब कंडीशंस में किसी प्लांट को डेवलप कर रहे होते हैं तो वहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण काम होता है एसेप्टिक कंडीशंस को मेंटेन करना। ऐसी परिस्थितियाँ जहाँ पर किसी प्रकार के कोई रोगकारी जीव ना हो, किसी भी प्रकार का कोई कंटामिनेंट्स ना हो, ऐसी कंडीशंस उत्पन्न करने को कहा जाता है एसेप्टिक कंडीशंस। जो दूसरे पॉइंट में आप देख रहे हैं, aseptic conditions means the conditions free from any type of micro organisms. किसी भी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस लैब में नहीं होने चाहिए जहां पर आप ये, अ, इन विट्रो कल्चर कर रहे हैं, ताकि जो पार्ट हम डेवलप कर रहे हैं उनमें किसी प्रकार का कंटामिनेशन ना हो और वो प्रॉपर डेवलप हो पाए। For this sterilization is done.
एसेप्टिक कंडीशंस के लिए बेसिकली जो प्रोसेस अपनाई जाती है उसको स्टरलाइजेशन, हिंदी में निर्जर्मीकरण कुछ इसका ऐसा कहा जाता है। तो स्टरलाइजेशन इससे किया जाता है। जब स्टरलाइज किया जाता है तो पूरी तरह से या तो जो माइक्रोनिज्म होते हैं वो मर जाते हैं या फिर वो हट जाते हैं। स्टरलाइजेशन जिसको, अ, एक टर्म और यूज करते हैं हम, सरफेस स्टरलाइजेशन, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है और इसके बिना हम इन विट्रो कल्चर यानी Tissue Culture की जो प्रोसेस है उसको आगे बढ़ा ही नहीं सकते। The most common contaminants in culture are fungi and bacteria. अभी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हम बात कर रहे थे कि जो हमारा एक्स प्लांट है जिससे हम नया प्लांट तैयार करने जा रहे हैं, उसको कंटामिनेट करने वाले मुख्य रूप से जो माइक्रोनिज्म, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो हैं फंजाई और बैक्टीरिया। अतः इनका नष्ट होना बहुत जरूरी होता है ताकि उस एक्सप्लांट में किसी प्रकार का कंटामिनेशन ना हो। The whole procedure of plant tissue culture is to be carried out essentially under aseptic conditions. तो निश्चित रूप से जब तक पूरी तरह से एसेप्टिक कंडीशंस हम नहीं प्रोवाइड करवाएँगे, नहीं उपलब्ध करवा सकते, तब तक प्रोसेस जो है Tissue Culture का उसको सफलतापूर्वक संपन्न नहीं किया जा सकता। इसीलिए the overall design of the laboratory must focus on the maintenance of aseptic conditions. इसीलिए हमको जो लैब, लेबोरेटरी डिजाइन है वो इस प्रकार से करना चाहिए कि वहाँ पर पूरी तरह से 100% हम एसेप्टिक कंडीशन प्रोवाइड करवा सकें। तो ये तीन जो बेसिक नीड्स थी वो आपने देखी कि Tissue Culture स्टार्ट करने से पहले ये नीड आपको फुलफिल करनी होती है, तभी आप इस प्रोसेस को स्टार्ट कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे general technique of plant tissue culture, अर्थात वो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जिसके अंतर्गत इस प्रोसेस को संपन्न किया जाता है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि बेसिकली प्लांट पार्ट कोई भी हम ले सकते हैं, चाहे वो रूट से रूट लिया है या सूट लिया है या सूट में भी कोई और पार्ट लिया है, चाहे वो आपने लीफ का कोई पार्ट लिया है या एंथर लिया है, फ्लावर कोई पार्ट लिया है, कोई भी पार्ट लिया है, उससे नया प्लांट तैयार करने की जो प्रोसेस है वो लगभग सब में समान होती है, केवल कुछ डिफरेंसेस को छोड़कर। तो इसमें एक, आ, प्रॉपर छोटे से प्लांट पार्ट को लेकर एक पूरा नया प्लांटलेट तैयार करने में कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, किन-किन स्टेप्स के अंतर्गत ये प्रोसेस संपन्न की जाती है, वो संक्षेप में एक रे डायग्राम के रूप में आपके सामने अगली स्लाइड पर है। यहाँ पर ये काफ़ी, आ, ज़्यादा पॉइंट बना दिए गए हैं, इनको आप देखेंगे तो पूरी प्रोसेस आपको समझ में आएगी। इन पॉइंट्स को कुछ कम करके हम एक-एक करके अभी डिस्कस आपके सामने करते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स में हम ये प्लांट Tissue Culture संपन्न करते हैं। जो, अ, फर्स्ट पॉइंट है वो है selection and sterilization of explant. Explant क्या होता है, मैंने आपको बताया था, कोई भी वो प्लांट पार्ट जिससे, जिसको लेकर हम पूरा एक नया प्लांट तैयार करने जा रहे हैं उसको एक्सप्लांट कहते हैं। एक्सप्लांट कुछ भी हो सकता है। अभी मैंने आपको बताया रूट टिप भी हो सकती है, सूट टिप भी हो सकती है, सीड का कोई पार्ट हो सकता है, एम्ब्रियो का कोई पार्ट हो सकता है, पॉलन्स हो सकते हैं, इवन ए सिंगल सेल भी हो सकती है। ये सभी इस, इनको सबको क्या कहा जाता है? एक्सप्लांट। और जिस प्लांट से आप इनको प्राप्त करते हैं उसको मदर प्लांट या डोनर प्लांट कहते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जिस प्लांट से हमको ये पार्ट लेना है उसको सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद इसको स्टरलाइज किया जाता है, क्योंकि जो एक्सप्लांट होता है उसके साथ कई माइक्रो ऑर्गेनिज्म लगे होते हैं, उस, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हटाना जरूरी होता है और इसके लिए हमको यहाँ पर इसका सरफेस स्टरलाइजेशन करना होता है। जब सरफेस स्टरलाइजेशन किया जाता है तो कई प्रकार के पदार्थ यहाँ पर काम में लिए जा सकते हैं, जैसे सोडियम हाइपोक्लोराइट भी काम में लेते हैं, इथाइल एल्कोहल काम में लिया जाता है, सिल्वर नाइट्रेट भी काम में लिया जाता है, ब्रोमीन वाटर एटसेट्रा। ये कई प्रकार के पदार्थ हैं जो काम में लिए जाते हैं जिससे सरफेस स्टरलाइजेशन किया जाता है एक्सप्लांट का, ताकि उसके ऊपर कोई भी किसी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना रहे। तो पहला पॉइंट हुआ selection and sterilization of explant. दूसरा है preparation and sterilization of culture media, क्योंकि जो एक्सप्लांट है उसको ग्रो करने के लिए स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है और वो न्यूट्रिएंट्स जो प्रोवाइड करवाए जाते हैं उसके लिए एक प्रॉपर मीडिया तैयार करना होता है, एक माध्यम तैयार करना होता है जिसे पोषक माध्यम कहते हैं। तो सबसे पहले वो पोषक माध्यम यानी कल्चर मीडिया, न्यूट्रिशनल मीडिया तैयार किया जाता है। उसमें वो सारे न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए जो उस पर्टिकुलर एक्सप्लांट की ग्रोथ के लिए आवश्यक हैं। और ये तैयार कर लेने के साथ साथ इसको फिर हम स्टरलाइज भी कर लेते हैं ताकि कहीं इस कल्चर मीडिया में भी कोई किसी प्रकार का कंटामिनेंट ना हो। तो दूसरा पॉइंट हुआ preparation and sterilization of culture medium. तीसरा आप देख रहे हैं इनोक्यूलेशन। सिंपल डेफिनेशन लिखी हुई है, sterilized explant is inoculated means transferred on the culture medium under aseptic conditions. तो जब सबसे पहले आपने एक एक्सप्लांट लिया था उसको स्टरलाइज किया, फिर आपने कल्चर मीडिया तैयार किया, उसको भी स्टरलाइज किया। अब तीसरे जो पॉइंट है उसमें उस एक्सप्लांट को कल्चर मीडिया पर ट्रांसफर कर दिया जाता है अंडर एसेप्टिक कंडीशंस। वहां पर किसी प्रकार का कोई कंटामिनेंट्स नहीं होने चाहिए। अगला है फोर्थ पॉइंट आप देख रहे हैं इंक्यूबेशन। अब ये मेन वो पॉइंट है जहां पर कल्चर चैम्बर में इस कल्चर मीडिया को ट्रांसफर कर दिया जाता है और इस कल्चर चैम्बर में बेसिकली जो कंडीशंस हैं लाइट की, टेम्परेचर की और ह्यूमिडिटी की, वो उतनी ही प्रोवाइड की जाती हैं जितनी उस पर्टिकुलर एक्सप्लांट की ग्रोथ के लिए आवश्यक होती हैं। तो इस प्रकार से अगला जो स्टेप है वो है एक्सप्लांट को कल्चर मीडिया के साथ कल्चर चैम्बर में स्थानांतरित कर देना, जहाँ पर उनको लाइट, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की प्रॉपर कंडीशंस प्रोवाइड करवाई जाती हैं ताकि उसकी प्रॉपर ग्रोथ हो सके। अगला अब स्टेप देख रहे हैं sub culturing. Cultured cells are transferred to a fresh nutrition medium to obtain the plantlet. इसके बाद जो सेल्स वहाँ पर कल्चर्ड होती हैं, जहाँ पर कल्चर स्टार्ट हो चुका होता है कल्चर चैम्बर में, अब उनको एक फ्रेश न्यूट्रिशनल मीडियम पर ट्रांसफर कर दिया जाता है, जहाँ पर उनसे प्लांटलेट बनना प्रारंभ हो जाते हैं, यानी छोटे-छोटे पौधे, कंप्लीट पौधे बनना प्रारंभ हो जाते हैं, जिन्हें प्लांटलेट कहा जाता है। और ये प्लांटलेट जब बनते हैं तो सबसे पहले सूट फॉर्मेशन होता है। सूट फॉर्मेशन होने के बाद उस सूट का फिर स्थायीकरण होता है, इसके बाद उसका मल्टीप्लिकेशन होता है, और जो मल्टी, अ, मल्टीपल सूट्स होते हैं उनमें इसके बाद फिर रूट फॉर्मेशन होता है। इस प्रकार से पूरे कई सारे प्लांटलेट्स बन जाते हैं। और ल-, इसमें अगला आप देख रहे हैं transfer of plantlets. After the hardening process the plantlets are transferred to green house और इन पॉट्स। अभी तक का पूरी जो प्रोसेस थी वो इन विट्रो चल रही थी, अर्थात जो शीशे के उपकरण हमारे पास होते हैं उनके अंदर कल्चर मीडिया में प्रोसेस चल रही थी, वहाँ पर प्लांटलेट बन जाते हैं। अब हमारे पास जो एक, अ, चुनौती होती है वो ये कि ये प्लांटलेट कल्चर मीडियम में तो ग्रोथ कर पा रहे हैं, लेकिन क्या जैसे ही इनको एनवायरनमेंट में, नेचुरल कंडीशंस में हम लेके जाएँगे, वहाँ इनको रखेंगे, तो क्या ये ग्रोथ कर पाएँगे? इसको, इसके लिए के बाहर भी, अ, प्रॉपर जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसमें ग्रोथ कर पाएँ, इसके लिए एक्लिमेटाइजेशन किया जाता है इनका, ताकि ये आसानी से जब इनको बाहर पॉट्स में या नेचुरल एनवायरनमेंट में स्थानांतरित करें तो ये वहाँ पर भी ग्रोथ कर पाएँ। इस जो प्लांट Tissue Culture थी इसके साथ प्रारंभ में यही समस्या थी कि हम प्लांटलेट तैयार तो कर पाते थे, लेकिन जैसे ही उनको नेचुरल कंडीशंस में ट्रांसफ़र करते थे वो ज़्यादा दिन जीवित नहीं रहते थे और मर जाते थे। इसलिए पहले अब ये किया गया कि प्लांटलेट को पहले एक्लेमेटाइज किया जाता है, अर्थात उन कंडीशंस में रहने के लिए उनमें अनुकूलन पैदा किए जाते हैं ताकि बाहर वो आसानी से जिंदा रह सकें। अर्थात लैब में ही उस प्रकार की कंडीशंस प्रोवाइड करवाई जाती हैं कि वो उन बाहरी परिस्थितियों का मुकाबला कर सकें, और इसके बाद हार्डनिंग के बाद उनको फिर एनवायरनमेंट में, नेचुरल एनवायरनमेंट में स्थानांतरित कर दिया जाता है। तो इस प्रकार आपने देखा कि इस पूरी प्रोसेस में एक छोटे से प्लांट पार्ट से कितने सारे प्लांट तैयार किए जा सकते हैं, और इस प्रकार से यह एक बहुत महत्वपूर्ण विधि है। यहाँ पर पूरे के पूरे पॉइंट्स जो सिंपल, अ, पॉइंट्स करके आपको समझाए गए हैं वो आसानी से आपको समझ में आए होंगे।
संक्षेप में मैं एक मिनट में इसको अब वापस से आपको प्रोसेस जो है इसकी वो रिवाइज करता हूँ। मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे एक मदर प्लांट। मदर प्लांट वो जिससे हमें कोई प्लांट पार्ट लेना है। सपोज मदर प्लांट हमने कोई भी सेलेक्ट किया, अब उससे हमने एक्स प्लांट सेलेक्ट करना है और उसको कलेक्ट करना है। एक्स प्लांट वो भाग है जिसको लेकर हम आगे, अ, पूरे प्लांट का निर्माण करने जा रहे हैं। तो हमने एक्स प्लांट ले लिया उस मदर प्लांट से। इसके बाद अब उस एक्स प्लांट का, क्योंकि एक्स प्लांट बाहरी कंडीशंस में है, वहाँ पर उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी फंगस, बैक्टीरिया वगैरह पाए ही जाएंगे, इसलिए अब उस एक्स प्लांट का हम क्या करेंगे, सरफेस स्टरलाइजेशन, ताकि उस पर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो हट जाएं या फिर मर जाएं। इसके बाद एक्स प्लांट को हम कल्चर मीडिया पर ट्रांसफ़र करेंगे, यानी पहले तो कल्चर मीडिया तैयार करेंगे और इसके बाद उस प्लांटलेट, अ, उस एक्सप्लांट को कल्चर मीडिया पर ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसके बाद जैसे ही उस कल्चर मीडिया पर इसको ट्रांसफ़र करेंगे, इसमें सूट इनिशिएशन का प्रोसेस प्रारंभ हो जाता है। सूट इनिशिएशन का प्रोसेस प्रारंभ होगा। इसके बाद वो जो सूट्स बन रहे थे वो स्थायी होना प्रारंभ हो जाते हैं और फिर उनमें मल्टीप्लिकेशन होना प्रारंभ होता है। इसके बाद फिर उनमें रूट इनिशिएशन होता है। रूट इनिशिएशन होने के बाद ये अपने आप में पूरे के पूरे प्लांटलेट बन जाते हैं और पूरे प्लांटलेट बन जाने के बाद फिर इनको एक्लिमेटाइज किया जाता है, अर्थात इनकी हार्डनिंग की जाती है ताकि ये बाहर के नेचुरल एनवायरनमेंट में अपने आप को सर्वाइव कर सकें। और जब इनकी हार्डनिंग हो जाती है तो इन एक्लिमेटाइज्ड प्लांटलेट्स को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है नेचुरल एनवायरनमेंट में और वहाँ पर ये आराम से अपना ग्रोथ करते हैं। इस प्रकार से एक छोटे से प्लांट पार्ट को लेकर अनेक प्लांटलेट तैयार करने की ये जो प्रोसेस है वो हमने प्लांट Tissue Culture के अंतर्गत स्टडी की है। मैं समझता हूँ ये आपको आसानी से समझ में आई होगी। आप वापस से इस वीडियो को देखिए, ये आपको निश्चित रूप से समझ में आएगी। कहीं भी दिक्कत है तो आप मुझे बता सकते हैं। Thank you.